किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं दशरथ धाकड़, आप देख रहे हैं D Farming YouTube चैनल। इस वीडियो में हम urad ki kheti के बारे में बात करेंगे। गर्मियों के मौसम में बहुत से किसानों ने उड़द की फसल या बोवनी की है। उड़द की फसल में जब शुरुआती इससे यानी कि शुरुआती समय होता है, इस समय उड़द की फसल में छोटे छोटे रस चूसक कीटों, छोटी छोटी इल्लियों का अटैक काफ़ी ज़्यादा होता है। साथ ही उड़द की ग्रोथ भी अच्छे से नहीं हो पाती है, पौधे में फंगस जनित बीमारियां पनपती है। इन सबको कंट्रोल करने के लिए आपको एक उड़द में स्प्रे करने की ज़रूरत होती है। इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा स्प्रे का कॉम्बिनेशन बताऊंगा, अगर ये स्प्रे आप कर लेते हैं तो उड़द का पौधा शुरुआत में अच्छे से ग्रोथ बढ़वार करता है और आप urad ki kheti से गर्मी के मौसम में भी बम्पर उत्पादन ले सकते हैं। कौन सा स्प्रे है, किन दवाइयों का प्रयोग करना चाहिए, इन सब की पूरी जानकारी के लिए आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे आगे भी आपको इसी प्रकार की जानकारी मिलती रहे। किसान भाइयों, उड़द की फसल में जब हमारी फसल 25, 30 या 35 दिन के आसपास होती है, इस समय आपको स्प्रे करने की ज़रूरत होती है। इस समय छोटे-छोटे रस चूसक कीटों, सफ़ेद मक्खी या इल्लियों को कंट्रोल करने के लिए आपको एक सस्ते और कम अटैक वाले कीटनाशक का प्रयोग करना चाहिए, जिसके रूप में आप प्रोफेनोफॉस चालीस प्रतिशत, साइपरमेथ्रिन चार प्रतिशत इसी का प्रयोग भी कर सकते हैं, जिसके रूप में आप पीआई कंपनी के रॉकेट इंसेक्टिसाइड का प्रयोग कर सकते हैं। इसकी मात्रा आप लगभग एक एकड़ में 350 एम एल ले सकते हैं, जिससे उड़द की फसल में लगने वाले सभी प्रकार के रस चूसक कीटों को कंट्रोल किया जा सकता है। इसके अलावा अगर आपकी उड़द की फसल में फंगस संबंधी बीमारियां आ रही है तो आप यूपीएल साफ फंगिसाइड का प्रयोग भी कर सकते हैं, जिसमें मैंकोजेब और कार्बेंडाजिम का कॉम्बिनेशन पाया जाता है। इसकी मात्रा भी आप एक एकड़ में 250 ग्राम ले सकते हैं और स्प्रे कर सकते हैं। इन दोनों के अलावा भी आपको एक टॉनिक का प्रयोग करना चाहिए, क्योंकि उड़द की फसल की शुरुआत में अच्छे से ग्रोथ नहीं हो पाती है, पौधा अच्छे से बढ़वार भी नहीं कर पाता है, पौधा पीला पड़ना शुरू होता है। इसलिए आप एक टॉनिक का प्रयोग कर सकते हैं। टॉनिक की आवश्यकता है तो, तो ही आप टॉनिक का प्रयोग करें। टॉनिक के रूप में आप फेंटेक प्लस टॉनिक का प्रयोग कर सकते हैं, जिसमें अमीनो एसिड्स और विटामिन्स का कॉम्बिनेशन पाया जाता है। इसका प्रयोग आप लगभग एक एकड़ में 350 एम एल मात्रा के साथ कर सकते हैं। इन तीनों चीज़ों का प्रयोग आप एक साथ भी कर सकते हैं। वहीं पानी की मात्रा आपको 150 से 200 लीटर रखना होती है। अगर आप ये स्प्रे कर लेते हैं तो उड़द में सभी प्रकार के रस चूसक कीटों और फंगस संबंधी बीमारियों को कंट्रोल किया जा सकता है और टॉनिक एक प्रकार से उड़द के पौधे की ग्रोथ को बढ़ाता है। तो इस प्रकार से आप urad ki kheti से बम्पर पैदावार ले सकते हैं और पौधे को हरा भरा बना सकते हैं। किसान भाइयों, उम्मीद करता हूँ यह जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक और हमें चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।